जय श्री हरि, Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस Video में हम बात करने वाले हैं buck moon के बारे में, साल का सबसे बड़ा चंद्रमा जो कि दिखता है आषाढ़ पूर्णिमा को। इसकी क्या खासियत है, आइए जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। स्ट्रॉबेरी मून का अद्भुत नज़ारा ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन देखा गया था। इसके बाद अब जुलाई में आषाढ़ पूर्णिमा के दिन बक मून या ठडर मून का खास नज़ारा दुनिया भर में देखा जाएगा। बक मून स्ट्रॉबेरी मून से भी बड़ा दिखाई देता है, इसलिए इसे सुपर मून भी कहा जाता है, क्योंकि स्ट्रॉबेरी मून में चंद्रमा धरती से तीन लाख साठ हजार किलोमीटर या फिर इससे कम दूरी पर होता है। वहीं पर buck moon के दौरान चांद और पृथ्वी की दूरी तीन लाख सत्तावन हजार दो सौ चौंसठ किलोमीटर या इससे भी कम हो सकती है। बता दें कि आमतौर पर चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी चार लाख छः हजार तीन सौ किलोमीटर होती है, लेकिन जब यह दूरी घटने लगती है तो चंद्रमा बड़ा प्रतीत होता है। चांद का दीदार करना भला किसे पसंद नहीं होता। बच्चे से लेके बड़े तक चांद की रोशनी और खूबसूरती देखकर मोहित हो जाते हैं, लेकिन पूर्णिमा के चांद की बात ही कुछ और होती है। तो इस साल का सबसे बड़ा चांद देखने के लिए आप लोग तैयार हो जाइए, जो कि जुलाई के महीने में दिखाई देने वाला है। इस buckmoon, super moon, hey moon, dear moon, wirt moon, thudder moon भी कहा जाता है। क्या होता है बक मून? बक मून या सुपर मून जुलाई के महीने में हर साल दिखाई देता है। पंचांग के अनुसार इसे हर साल आषाढ़ महीने की पूर्णिमा के दिन देखा जा सकता है। इस साल buck moon का खूबसूरत और अद्भुत नज़ारा 3 जुलाई 2023 को दुनिया भर में देखा जा सकेगा। इसे क्यों कहते हैं buck moon? जुलाई महीने के सुपर मून को buck moon कहा जाता है। अगर आप सोच रहे हैं कि आखिर इसे buck moon क्यों कहा जाता है, तो इसका कारण यह है कि जून जुलाई के महीने में नर हिरन के सींग बहुत तेजी से बढ़ते हैं और इस दौरान वह अपने सबसे बड़े आकार में होते हैं। buck moon नाम अमेरिकियों के द्वारा दिया गया है। वहीं इसे थंडर मून भी कहा जाता है, क्योंकि इस महीने गरज के साथ बारिश भी होती है। चीन में इस महीने को लोटस मंथ भी कहते हैं, क्योंकि जुलाई में यहाँ पर लोटस के फूल खिलने शुरू होते हैं। वहीं भारत में इसे आषाढ़ पूर्णिमा या गुरु पूर्णिमा कहा जाता है। इस दिन महर्षि वेदव्यास जी की जयंती भी मनाई जाती है।
बक मून के बाद जानते हैं इस साल कब और कौन से फुल मून दिखेंगे और उन्हें किस नाम से जाना जाता है। तो जुलाई 2023 का फुल मून जाना जाएगा बक मून के नाम से। अगस्त 2023 का फुल मून जाना जाएगा सटरगन मून के नाम से। सितंबर 2023 के फुल मून को हार्वेस्ट मून या कॉर्न मून कहा जाएगा। अक्टूबर 2023 के फुल मून को हंटर मून कहा जाएगा। नवंबर 2023 के फुल मून को वेबर मून कहा जाएगा। और इसी तरह से दिसंबर 2023 के फुल मून को कोल्ड मून कहा जाएगा। जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह से और वीडियोस को बनाने के लिए और अपलोड करने के लिए। Thanks for watching guys.